वीडियो देखने से पहले स्चैनल का भी सब्सक्राइब कर दीजिए लेटेस्ट क्रिकेट और फूटबल नियूज के लिए साथ सासी बेल अगान को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपसे कोई भी खबर छुट न जाए तो मैं हमीर और आपका मातीन की रिक्फर में बहुत बहुत स्वागा थे तो दोस्तों मैं आगे एबी टॉक के एक और एपिसोड लेकर और इस तरह में आज हम बात करेंगा आईसल 5 और आईलिक 12 से जुरे कुछ इंपॉर्टन यूज के बारे में तो जाने के लिफ विरूलास तक जड़ू देखते रही है तो सबसे पहले बात कर ले था आईसल 5 के बारे में तो आईसल 5 से जुरे पहले अपड़ट है एटी की से जुरे तो दोस्तो एटी की नहीं है के नया असिटेंट कोच को साइन कर लिया है जिनका नाम है बेन गर्नर इससे पहले वाली डाउंस उनका असिटेंट कोच था ओब AFC विम ब्लेडाउन के तरफ से काम कर रहा है इसलिए उनको अब एटी के छोट दिया है उनके जगे बेन गर्नर को साइन किया है तो दोस्तो गर्नर इंगलंड से बिलोंग करते हैं और क्रिस्टल पलेस का भी कोच रहे चुका है इसके लाब वर्ष ब्रॉम का भी कोच रहे चुका है उनका उम्रें 38 साल तो इतना ज्या मूब है एटी के लिए और हम उम्मीद करते हैं कि आच्छा मॉमेंस कर गया एटी के नेक्स्ट जो सेशन शुरूओगा वहाँ पर और इसके बाद नेक्स अप्डेक्ट है दोस्तों क्रेला बिलास्टर और एपसी गोवा के बीच एक स्वाप डिल हुआ है क्रेला में तो दोस्तों इन दोनों टीमों के बीच एक अदली बदली डील हुआ है यानिकी खिलारी के बदली खिलारी जो एक महतुपूर्ण चीज साबित हो सकता है अब जो नेक्स्ट सेशन सुरू होने वाला है आईसल का चलिए देख थे कि दोनों टीमों का क्या प्लान है इन उनका इंजरी अभी तक ठीक नहीं हुआ है जिसके चलते अब नौशनारी डेपसी ने एक नया वीडिशी किलारी को उनके जगे में कंफर्म कर दिया है और उस नया खिलारी का नाम है पनाजियोटीस ट्रियाडीस तो दोस्तों जर्मनी ग्रीक से बिलों कर थे और उनका उम मदद आ सकता है नेक्स्ट सेशन में और अगर नेशनलन टीम की बात करें तो जर्मनी के अंडर 15 अंडर 16 अंडर 17 और 19 टीम के तरफ से भी खेल चुका है तो दोस्तों नौशनारी डेपसी को बहुत ज़्यादा फाइदा होने वाला है क्योंकि दोस्तों और बहुत ही अच् को बहुत ही मदद मिलने वाला है तो दोस्तों एक खतरना टीम बनना जा रहा है नौशनारी डेपसी इस नेक्स्ट सीजन में चलिए देखते हैं किस तरह से नौशनारी डेपसी आगे जाता है और टॉप फोर में कौलिफाई कर पाता है और दोस्तों साथ साथ मैं आपको य देखते हैं और इसके बाद नेक्स अब्रेश दोस्तों चन्नाई एपसी चुड़े तो दोस्तों जैसा कि मैं आपको पहले भी एक वीडियो में बता दिया था कि धनपल गने शचन्नाई एपसी के साथ तीन साल का कॉंट्रेक्ट और वी एक्स्टेंड कर लिया है लेकिन द अब जॉब होगा वहाँ पर रिटर्न करेगा इसके बाद नेक्स अपडेट है दोस्तों केला बलास्टर से जुरे तो दोस्ते जैसे कब लोग जानती होंगे कि केला विलास्टर ने अपना पिछला जो हेड़कोच ता डेवी जैम्स उनको छोड़ दिया और उनके जागे सब्सक्राइब को छोड़ कर मलेल इसिया नेसलनल टीम को जूइंट कर लिया था एज़े हीट कोच तो दोस्तों उनके पास आइसल का एक अच्छा खाचा एक्सपरेंस भी है जो साइद केला बलास्टर को मदद आने वाला है और उनके पास तो बहुत सारा एचिम्मेंट है और पूर्टुगाल का एक पूफेशनल हीट कोच रहे चुका है और टीम है पूर्टुगाल का और चिनिया जो टीम है उनका भी हीट कोच रहे चुका है तो दोस्तों उनके पास एक अच्छा एक्सपरेंस है उनका अगर उम्रे देखा जाए तो 65 साल है तो इनके पास एक बहुत ही अच्छा माइंड है और दिमाग भी है तो सायद करनबलास्टर को थोड़ा बहुत आगे ले जा सकता है आई सेल में और अगर कोई मिर्कल हो जाता है तो टॉप फोर में भी जा सकता है तो हम उम्मीद करते हैं कि सभी टीम आप जो नेक्स्ट फेज होने वाला है इसके बाद चलिए मैं आपको एक बारा का पॉइंटी विल दिखा देता हूं कि अभी क्या हाल है और आप अगर मैं आप जानना चाहते हैं तो मैंने आपको बता दिया था कि मुझे इंस्टेगाम पर फॉलो कर लेजिए मैं वहां पर आपको आई लीक से जुरे लगातर मै लिए लिए अपको बहुत बहुत दो कर दिए अपने दोस्तों से बीडियो को ज्यादा शेया का दूजिए ताकि उनको भी इस तरह के इमपोरिंट चीजह के बरमें पता चले आई इसल फाइब और आई लिग बारा से जुरे में आपको मिलता नेक्स वीडियों पे तब त सब्सक्राइब बाइब